हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning की स्टार्टिंग मैंने करी थी कोकोनट वाटर के साथ, जो कि मेरा फेवरेट है, बट इसको थोड़ा सा छीलने में मेरे को बहुत प्रॉब्लम आती है क्योंकि नाइफ़ ना बहुत हैंड पे लग जाता है। अभी रिसेंटली मैंने चेक करा है ऑनलाइन, इसका कुछ ओपनर सा आता है, वो मैं ज़रूर ऑर्डर करने वाली हूँ। बार बार और चीज़ें ऑर्डर कर लेती हूँ और जो इतना इंपॉर्टेंट है ना वो मैं भूल जाती हूँ। तो ये कोकोनट वाटर पीना तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बट इसको छीलना ना मेरे को बहुत ही ख़राब लगता है। आधा तो निकल करके, मतलब प्रेशर से निकलता है ना बहुत, तो काफ़ी सारा नीचे भी गिर जाता है, तो इसलिए ओपनर इसका मंगवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और बस उसके साथ मैंने कोकोनट वाटर खोल लिया था और उसके बाद इंजॉय कर रही थी अपना कोकोनट वाटर। और इसको मैं सिप सिप करके, मतलब काफ़ी बड़ा था तो मैं इसको घूम घूम करके आराम से पी रही थी। दो चार सिप मार लेती हूँ, फिर अपना कुछ ना कुछ काम कर लेती हूँ, फिर दो चार सिप मार लेती हूँ, फिर कुछ ना कुछ काम कर लेती हूँ, क्योंकि काफ़ी बड़ा था, एक बार में पिया नहीं जा रहा था मेरे से। उसके बाद फिर मैं आ गई थी किचन में, खाना मॉर्निंग में ही बन चुका था, फ्राइडे का डे था आज, और बेटू स्कूल जा चुकी थी। मनीष के लिए मैंने यहाँ पे रखा था थोड़ा सा पानी वार्म होने के लिए, थोड़ा सा ऐसे ल्यूक वार्म करना था मेरे को। और आज से उन्होंने अपनी डाइट स्टार्ट करी है, जो कि उन्होंने ब्रेकफास्ट में जैसे दूध पी करके जाते थे ना पहले, तो वो उन्होंने छोड़ दिया है। बोलते हैं मुझे भी अब थोड़ा सा स्लिम होना है, <laughs> तो आज मेरे लिए लेमन वाटर बनाओ। तो मैंने थोड़ा सा पानी को वार्म करा था और उसके अंदर सिर्फ एक लेमन स्क्वीज़ कर दिया था और कुछ भी नहीं करा था। मैंने बोला था कि कुछ मतलब ब्रेकफास्ट तो एटलीस्ट हमारा हैवी होना चाहिए। सारा जो वेट लॉस का गेम होता है ना वो हमारा सिर्फ और सिर्फ डिनर पे डिपेंड करता है। बाकी पूरा दिन हम कुछ भी खाते रहते हैं ना तो बहुत ज़्यादा वेट पुट ऑन नहीं होता है। बस जो भी सारी मेस होता है ना वो सारा के सारा डिनर को लेकर के होता है। रात को हैवी खाने से ऑलवेज़ हमारे को बहुत सारी डिसीज़ेज़ आती हैं और बहुत सारी ये वेट गेन और इस सब से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती हैं। तो मैंने बोला था कि मॉर्निंग में थोड़ा हैवी ब्रेकफास्ट कर लो, उससे कुछ नहीं होता, बट उन्होंने बोला नहीं मेरे को लेमन वाटर बना करके दो। तो आज कुछ भी नहीं खा के गए थे मॉर्निंग में। उन्होंने एक ग्लास पानी गर्म गुनगुना सा करवाया था थोड़ा सा और उसके अंदर बस एक लेमन स्क्वीज़ कराया था। और अभी आपको ना उनका रिएक्शन दिखाऊंगी कि आ, कैसा रिएक्शन होता है उनका पी करके इसको। हर किसी को ना मॉर्निंग में लेमन वाटर सूट नहीं करता। मैंने उनको बोला भी था कि मे बी आपको ये सूट ना करें, बट उन्होंने आज बहुत ज़िद करी कि नहीं बना कर लाओ मेरे लिए। और यहाँ पे मैंने बना करके रख दिया था और कोकोनट वाटर इतना ज़्यादा बहुत सारा था, मतलब उसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा थी, इसलिए थोड़ा सा मैंने रख दिया था पी करके, और पिया नहीं जा रहा था एक बार में, क्योंकि मैं बहुत थोड़ा थोड़ा सिप सिप करके पीती हूँ। अगर हम एक बार में पूरा गटर गटर पी जाते हैं ना पानी, तो उस पानी के पीने का कोई बेनिफिट हमें होता नहीं है, क्योंकि वो इन अनवांटेडली ना हमारी बॉडी में सिर्फ और सिर्फ ब्लॉटिंग को लाता है, मतलब ब्लॉटिंग क्रिएट करता है और कुछ भी उसका बेनिफिट नहीं होता।
तो इसलिए मॉर्निंग का जो वाटर होता है ना, वो हमें बहुत आराम आराम से सिप सिप करके पीना चाहिए। और देखो इनका रिएक्शन, इनसे पिया नहीं जा रहा था, बट मैं बोल रही हूँ ये अपनी टोन कम करनी है तो आपको पीना ही पड़ेगा। <laughs> थोड़ा सा हंसी मजाक चल रहा था। बाकी मेरे को vlog में ये सब ऐड करना ना काफ़ी अच्छा लगता है। ये देखो ये मेरे को परेशान कर रहे हैं, यहाँ पे पीने नहीं दे रहे थे। मैं बोल रही थी उसको छोड़ दो, ये पी लो, मैं दूसरा ले आती हूँ खोल करके। ये इतना बड़ा था कि बहुत सारा मैंने पहले भी पी लिया था और अभी भी इसमें काफ़ी सारा था। तो मैंने कहा ये पी लो, वो नहीं पिया जा रहा था। तो बस इन्होंने बोला नहीं मेरे को तो लेमन वाटर ही पीना है आज, क्योंकि कल ना कुछ ऐसी वेट लॉस से रिलेटेड वीडियो देख रहे थे, तो उसमें सबसे पहले टिप ये थी कि आप मॉर्निंग की जो स्टार्टिंग होती है ना, लुक वार्म वाटर के अंदर लेमन स्क्वीज़ करके पियो। मैंने बोला भी कि ये हर किसी को सूटेबल नहीं होता, रहने दो, आपको नहीं करेगा। मेरे को लेमन वाटर बहुत अच्छे से सूट करता है, बट मुझे नहीं लगता इनको करेगा। बाकी अब दो चार दिन के बाद मैं अपडेट दूंगी कि कैसा लग रहा है। बाकी इनसे पिया नहीं जा रहा था, बहुत मुश्किल से पी रहे थे, बस मेरे को परेशान कर रहे थे। और थोड़ा सा vlog में ना मैं हंसी मजाक इसलिए ऐड कर देती हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है और थोड़ी सी मेमोरी मेरी रिकॉर्ड हो जाती है बेटू के साथ भी और मनीष के साथ भी। मॉर्निंग का ये जो टाइम होता है ना, हम बहुत सारी मस्ती मजाक करते हैं, क्योंकि उसके बाद पूरा दिन ना ऐसे सूना सूना सा रहता है। मतलब फिर मैं अपने कामों वामों में लगी रहती हूँ, फिर रात को भी मनीष आते हैं ना, वो भी थोड़ा अपने कामों वामों में बिज़ी होते हैं। तो मॉर्निंग का ये टाइम जो होता है ना, बहुत हैप्पी टाइम होता है। मतलब मॉर्निंग की स्टार्टिंग जो होती है ना, बहुत हैप्पी हैप्पी सी होती है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा ऐड कर देती हूँ। और उसके बाद यहाँ पे सब चले गए थे, मैं हो गई थी घर पे अकेली। और उसके बाद मेरे को फटाफट अपने कामों पे लगना था। आज मनीष ने मेरे लिए काम फैला दिया था, रात को थोड़ा सा बेटू ने फैला दिया था और बचा खुटा जो था वो मनीष ने उसकी कमी पूरी कर दी थी। तो टमाटोज़ लेकर के आ गई थी मैं यहाँ पे, हाफ़ के जी लेकर आई थी। और टमाटोज़ अभी काफ़ी सस्ते हो गए हैं, फिफ्टी रुपीज़ के जी मिले मेरे को यहाँ पे। तो मैंने हाफ़ के जी ले लिए थे ट्वेंटी फाइव, क्योंकि मेरे को अभी था, पहले सेवेंटी रुपीज़ के जी मिल रहे थे, फिर सिक्सटी पे आए और अभी फिफ्टी पे भी आ गए, तो और एक दो दिन में फोर्टी पे भी आ जाएंगे। तो इसलिए मैंने सिर्फ हाफ़ के जी ले लिए थे और उसको कंटेनर में भर करके रख दिए थे। और आज फ्रिज मुझे क्लीन करना था, डीप क्लीन करना था। इतना बुरा हाल देखो, नीचे ये जो फ्लोरा वाला बॉक्स पड़ा हुआ है ना, कंटेनर जिसके अंदर मैं ड्राई फ्रूट रखती हूँ, उसके ऊपर पूरी की पूरी छाछ गिरी हुई है। मनीष मॉर्निंग में मिल्क लेकर के आए थे, उसमें ना छाछ का एक पैकेट खुला हुआ रखा था और उन्होंने ना उसी खुले हुए पैकेट के ऊपर ही, क्योंकि मैं यूज़ करती हूँ, ये देखो सारे ऊपर छाछ के पैकेट्स पड़े हुए हैं ना, तो एक साथ छाछ आ गई थी, उसमें खुली हुई थी, जैसे पूरा पैकेट एक बार में नहीं पिया जाता, तो मैं थोड़ा सा जो बचता है ना वो मैं ऐसे कि थोड़ा खुला रख देती हूँ, क्योंकि फुल डे मुझे ही यूज़ करना होता है और कोई फ्रिज यूज़ करने वाला है नहीं, तो मैं अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को सेट करके रखती हूँ। तो उन्होंने क्या करा, मॉर्निंग में लेकर के आए फ्रिज में जा कर के उन्होंने खुले हुए पैकेट के ऊपर ना, मतलब ध्यान नहीं दिया, खुले हुए पैकेट के ऊपर ही छाछ के एक लीटर का मिल्क रख दिया। वो प्रेशर की वजह से वो सारा के सारा नीचे पूरी की पूरी छाछ गिर गई और पूरा जो फ्रिज था वो ख़राब हो गया। और रात को बेटू ने थोड़ा सा शेक गिरा दिया था, जो मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया था, बट मेरे को पता नहीं चला कि नीचे की साइड भी गिरा हुआ था और मॉर्निंग में उठी थी तो वो वैसे भी थोड़ा सा गंदा हो रहा था। तो मेरे को लगा कि चलो ये एरिया अच्छे से क्लीन कर दूँगी, बाकी मनीष ने भी इधर गिरा दिया तो मेरे को पूरा के पूरा फ्रिज क्लीन करना पड़ गया था। और छाछ के काफ़ी सारे पैकेट्स पड़े हुए थे, क्योंकि मदर डेयरी की जो छाछ होती है ना, इसमें थ्री फोर डेज़ की या फाइव डेज़ की अप्रॉक्स डेट होती है, मतलब थोड़ी लंबी चलती है इनकी डेट, तो इसलिए मैं तीन चार पैकेट एक साथ मंगवा लेती हूँ और एक डेढ़ पैकेट तो डेली का यूज़ भी हो जाता है। तो पूरी के पूरी छाछ के छाछ गिरी हुई थी, उसमें जो भी हल्की फुल्की चीज़ें गिर जाती हैं ना, जैसे मिर्ची वगैरह और कुछ और सामान पड़ा हुआ था, तो वो पूरा छाछ से नहाया हुआ था। ये देखो पूरा के पूरे बॉक्स के ऊपर छाछ टपक रही है, इतना बुरी तरह फैला दिया था। और I think voice over करते हुए ना थोड़ी सी साउंड की प्रॉब्लम आ सकती है आपको, क्योंकि अभी मैं कर रही हूँ तो मुझे पता नहीं कि रिकॉर्ड कैसा हो रहा है, क्योंकि हमारे ना मतलब पास में पता नहीं किस साइड कहाँ पे ये ड्रिल चल रही है, सुबह से ही चल रही है। मैंने कल भी इसीलिए अपना, वैसे तो कुछ दिनों से मैं साथ के साथ ही अपना vlog जो है वो डालती हूँ, मॉर्निंग में बनता है और नाइट में वॉइस ओवर करके मैं डाल देती हूँ, बट रात में थोड़ा सा बिज़ी हो गई थी। मॉर्निंग से मैंने वॉइस ओवर इसलिए नहीं करा क्योंकि ये ड्रिलिंग का काम चल रहा था। मैं अभी कुछ देर तक बंद रहा, मेरे को लगा ओवर हो गया होगा, मैंने जैसे ही स्टार्ट करा ना ये फिर से काम स्टार्ट हो गया। और वैसे भी ये कल का vlog है फ्राइडे का, और आज सैटरडे हो गया, तो आज तो मेरे को वॉइस ओवर करके इसको डालना ही डालना है। फिर बहुत पुराना हो जाता है ना vlog, उसमें मज़ा नहीं आता। तो विम जेल से मैं फ्रिज को अच्छे से क्लीन कर रही थी। जो नीचे वाला एरिया था ना, पहले मैंने इस पर थोड़ा सा विम जेल डाल करके इसको थोड़ा सा मतलब गीला कर लिया था, क्योंकि वो फिर स्टेन जो होते हैं ना वो बिल्कुल जमे हुए होते हैं, तो फिर थोड़ा सा उसमें लिक्विड डाल करके थोड़े से वो हो जाते हैं, फूल से जाते हैं, तो अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। पहले मैंने उसको नीचे से अच्छे से क्लीन कर लिया था, फिर स्पॉन्ज को अच्छे से वॉश करके आई थी, क्योंकि ना फिर वही ऊपर भी वही स्टेन स्टेन से जा रहे थे, वो येलो येलो से, उसको वॉश करके आई, उसमें थोड़ा सा विम जेल और डाला। और ये करने में मेरे को इतना ज़्यादा टाइम हो गया था। आज तो मैं बेटू को लेने के लिए भी इतना लेट पहुंची थी, आ कर के मैंने नहा कर के आई और बेटू को लेकर के आई, उसके बाद आकर के मैंने क्लीनिंग का काम करा था, क्योंकि दस साढ़े दस मनीष ने बजा दिए थे निकलते हुए। इनफैक्ट ज़्यादा ही हो गया होगा टाइम, इससे कम नहीं हुआ था, और मेरे को एक घंटे से ज़्यादा लग गया था फ्रिज को अच्छे से क्लीन करने में। पहले मैंने दो बार इसको सोप से, पहले मैंने तीन बार इसको सोप से क्लीन करा। पहले जो वो नीचे से फूला सारा स्टेन जो लगा हुआ था वो फूला, फिर स्पॉन्ज को वॉश करके आई, फिर मैंने पूरा ऊपर से पूरे इसके डोर्स वगैरह सब मैंने विम जेल से दोबारा क्लीन करे। फिर उसके बाद मैं एक क्लॉथ लेकर के आई, ये देखो कम पड़ गया था मेरे को, तो मैं पूरा बना करके पूरा घोल बना करके लेकर आई, और ताकि अच्छे से क्लीन हो जाए। कि मैं थोड़ा सा डीप क्लीन कर ही नहीं कर ही रही थी ना, तो मैंने कहा अच्छे से कर देती हूँ कि थोड़ा फिर मतलब फ्रेश सा रहता है काफ़ी दिन तक।
तो फिर मैं लेकर के आ गई थी अच्छे से, मैंने इसको विम जेल से क्लीन कर दिया था। उसके बाद एक ड्राई क्लॉथ मैं लेकर के आई थी जिससे मैंने जो सारा विम जेल था ना अच्छे से क्लीन कर लिया था, ताकि सारा जो मतलब पानी ना ज़्यादा यूज़ ना हो फिर। और अच्छे से मैंने इसको क्लीन कर लिया था। अभी भी मैं इसको, ये जो इसकी शेल्फ्स लगाने वाली जगह होती है ना, इसके अंदर काफ़ी सारा मतलब वो कुछ ना कुछ स्टिकी स्टिकी सा रहता है ना, वो लगा हुआ था। तो मैं इसको कंटिन्यू आई थिंक मैंने लगता है कि तीन चार बार इसको विम जेल से अच्छे से क्लीन करा था, क्योंकि बहुत स्टिकीनेस थी वहाँ पर कि मैं सबके जबकि साथ के साथ क्लीन करती रहती हूँ, बट जो ये एरियाज़ होते हैं ना जो ऐसे फाइन से होते हैं, इनके साथ मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। पहले मैंने वो करा, उसके बाद मैंने एक क्लॉथ से क्लीन करा, सारा विम जेल हटाया, और उसके बाद फिर फाइनल में मैंने मतलब वो सारी क्लिप ना मैंने थोड़ी सी कट ऑफ कर दी, क्योंकि फिर vlog जो था वो पता नहीं कितने हाफ आवर से भी मतलब थर्टी मिनट से भी ऊपर हो गया था, तो वो सब मैंने कट कर दिया। उसके बाद जब मैंने इसको एक ड्राई क्लॉथ से सारा विम जेल हटा लिया था, तो फाइनल मैंने फिर इसको पानी डाल करके अच्छे से क्लीन करा था। थोड़ा थोड़ा पानी लेकर के इसके अंदर डाल रही थी मैं, ताकि जो वो सोप की एक लेयर सी बाद में फील होती है ना, जैसे वाइटनेस सी आ जाती है। वैसे तो वाइट है कुछ पता नहीं चलेगा, बट फिर भी ड्राई हो जाती है ना, तो मेरे को पता नहीं क्यों बहुत वैसा सी फीलिंग होती है कि नहीं यार सोप से हुआ है ना, तो मेरे को पानी तो उसमें डालना ही डालना होता है। मैं कुकटॉप भी किचन का क्लीन करती हूँ ना, तो मैं ऐसा खाली जो क्लॉथ होता है उससे हटा करके, मतलब मेरे को ना वैसा वाला उतना अच्छा से मतलब परफेक्टली क्लीन लगता नहीं है, तो मैं इसलिए थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ। बाकी अभी मेरे पास स्पेस है और वाटर को मतलब निकलने का रास्ता है तो मैं कर देती हूँ। अगर नहीं होता तो मे बी मैं भी ऐसे ही करती कि क्लॉथ को वेट करके ही अच्छे से क्लीन कर देती दो तीन बार, बट अभी पानी निकल सकता है, वाइपर मार करके काम चल जाता है मेरा। तो इसलिए पहले मैंने थोड़ा सा विम जेल को मोटा मोटा ऐसे क्लॉथ से हटा लिया था, फिर गीला कपड़ा पूरा उसमें लगाया मैंने फ्रिज में, फिर फाइनल में मैंने जा कर के पानी से इसको अच्छे से वॉश कर दिया था। दो बॉटल मैंने इसमें पानी डाल दिया था। दो बॉटल जो थी वो फुल फुल नहीं भरी हुई थी, हाफ हाफ से थोड़ी सी ज़्यादा थी, तो वही डेढ़ लीटर के आसपास पानी मैंने यूज़ कर लिया था, ताकि फाइनल मतलब जो इसकी ये शेल्फ्स वाला एरिया है ना, यहाँ पे अच्छे से क्लीन हो जाए। जो हम क्लॉथ से क्लीन करते हैं ना वो सारी जगह तो अच्छे से क्लीन हो जाता है, लेकिन ये जो मतलब ये डिज़ाइनिंग विज़ाइनिंग वाली जगह होती है ना, यहाँ पे ऑलवेज सोप वगैरह से कुछ ना कुछ फंसा रह जाता है। तो मैं इस, इसी जगह पे स्पेशली पानी का यूज़ ज़रूर से ज़रूर करती हूँ। और उसके बाद फिर फ्रिज काफ़ी देर से बंद था, जो भी फ्रीज़र के अंदर फ्री वो आइस फ्रीज़ करी हुई थी, मतलब आइस जो लग फ्रीज़ थी वो मेल्ट हो रही थी धीरे धीरे, तो जो इसकी वाटर कलेक्ट करने वाली ये ट्रे है ना, ये भर गई थी। तो इसको मैं निकाल रही थी, निकल नहीं रही थी मेरे से। पहले मैंने इसको सारा क्लॉथ से स्क्वीज़ कर करके सारा पानी निकाल लिया। उसके बाद फिर मैंने कहा यार एक बार तो ट्राई करना पड़ेगा, थोड़ा सा एक बार ट्राई करके देखती हूँ, मे बी निकल जाए। तो मैंने फ्रिज को पूरा टर्न करा हुआ था, तो मैंने निकाल लिया था इसको अच्छे से, और पानी को फिर मैं गिरा करके आ गई थी और दोबारा से मैंने अच्छे से पोंछ दिया था इसको। और उसके बाद फिर मैं लगा रही थी ट्रे को, मैं भूल गई थी किस साइड से ही लगा हुआ था।
थोड़ा सा स्क्रूज जो थे ना फर्स्ट टाइम में बहुत हार्ड से होते हैं, बट एक बार उसको निकाल दिया मैंने कहा, फिर वो बार बार ना मेरे को इस तरह से दिक्कत होती है बहुत देर तक पानी को ऐसे स्क्वीज़ कर करके थोड़ा थोड़ा निकालते रहो। तो अब ये ना सेकंड टाइम जब मेरे को निकालनी होगी ना तो ये इजीली निकल जाएगी। और उसके बाद नीचे ना जो अनियंस की बास्केट रखी हुई है तो उसके ऊपर थोड़ा सा पानी जाता है ना, तो इसलिए ये नीचे से बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था, तो मैंने इसको वाइपर से क्लीन कर दिया था, पानी को निकाल दिया था। और जो ये जो अनियंस के सारे पील्स थे ना वो मैंने साइड में करके रख दिए थे। और उसके बाद काफ़ी देर से दूध रखा हुआ था, मैंने कहा दूध फट ना जाए, तो मैंने दूध जो था वो बॉईल करके रख दिया था। दो जगह पे दूध था, एक कल का था और एक आज जो मॉर्निंग में लेकर के आए थे, जिसकी वजह से ये सारा मैस फैला है, वो वाला पैकेट था ये वाला। तो ये वाला मैंने अलग बॉईल कर दिया था और जो कल का था वो मैंने अलग बॉईल करने के लिए रख दिया था। इस टाइम पे मेरे को इतनी जल्दी हो रही थी, इतना ज़्यादा प्रेशर फील हो रहा था कि यार मुझे तो लग रहा था आज तो मैं बेटू को ला ही नहीं पाऊँगा। फिर एक साइड मैंने दूध बॉईल होने के लिए रखा हुआ था, दोनों साइड रखा हुआ था, मतलब एक जगह मैंने दूध बॉईल करने के लिए रखा हुआ था और दूसरी जगह मैं यहाँ पे अपना ये वाला काम फटाफट निकाल निपटा रही थी, ताकि ये जो शेल्फ्स है ना सारी अच्छे से मैं क्लीन कर दूँ। और जब तक मैं आऊँ ना नहा धो करके बेटू को लेकर के, तब तक ये सारी ड्राई हो गई हूँ, क्योंकि सारा सामान सुबह से बाहर निकला हुआ था, तो चीज़ें ना फ्रूट्स वगैरह ही होता है मोस्टली ज़्यादा, तो वो सारी चीज़ें ना थोड़ी सॉफ्ट होने लगेंगी, चीज़ें ख़राब होने ना लगें, तो इसलिए मैंने कहा ये फटाफट निपटा देती हूँ। और फिर उसके बाद जब फटाफट आकर के सिर्फ लगाने का टाइम रह जाएगा, या फिर एक आधी शेल्फ्स ना ऐसे ड्राई करके मैं लगा करके चली जाऊँगी, जिसमें जो मेनली थोड़ा जल्दी ख़राब होने वाली चीज़ें हैं ना वो मैं डाल करके रख दूँ। मॉर्निंग का आटा था बस, वैसे तो मॉर्निंग में आटा वगैरह ज़्यादा मैं एक साथ लगाती नहीं हूँ, बट हाँ एक दो रोटी का कभी कभार बच जाता है दोपहर के लिए। तीनों टाइम मैं आटा थोड़ा अलग ही लगाती हूँ। अगर मॉर्निंग का एक आधी रोटी का बच जाता है ना तो वो मैं यूज़ कर लेती हूँ, बाकी फिर इवनिंग में तो मैं दूसरा ही लगाती हूँ। तो एक आधी रोटी का आटा बचा हुआ था, मिल्क था और छाछ थी, स्पेशली छाछ भी ना थोड़ा खट्टेपन में आ जाती, तो इसलिए मेरे को जल्दी हो रही थी कि मैं जल्दी जल्दी निपटा दूँ। तो ये वाली शेल्फ़ जिसमें वाटर कलेक्ट होता है ना वो टपक टपक नीचे गिर रहा था, एक आगे की साइड है एक पीछे की साइड, तो मैंने कहा इसको मैं फटाफट ड्राई करके लगा देती हूँ ताकि पानी ना नीचे टप टप टपकता रहेगा और फिर सारा फ्रिज ना गीला गीला होता रहेगा। फ़ैन वैन मैंने फुल स्पीड में लगाया हुआ था ताकि सारा फ्लोर वगैरह भी अच्छे से ड्राई हो जाए। और साथ साथ सारी शेल्फ्स भी मैंने कहा लगा देती हूँ, चलो पाँच मिनट और लगेंगे, फटाफट ये काम निपटा करके चली जाती हूँ। अभी तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि यार सुबह से अभी सारा काम पड़ा हुआ है, मॉपिंग डस्टिंग ब्रूमिंग सब पड़ी हुई है, बस ये है कि मॉर्निंग में कुकिंग हो गई थी तो मैं किचन के काम से रिलैक्स थी, एटलीस्ट थक हार के कुछ खाने को तो मिल ही जाएगा, बस ये रिलीफ था। और बेटू को भी मतलब कुछ खाने को मिल जाएगा, खाना बना हुआ था, बाकी कुछ भी नहीं हुआ था, एज it is बिस्तर भी वैसे के वैसे पड़ा हुआ था और सारे काम ही जो भी रूटीन के होते हैं वो सब एज it is पड़े हुए थे। बट ये काम ज़्यादा ज़रूरी था क्योंकि मतलब फिर पूरा गंदा हो रखा था ना। और उसके बाद ये देखो बिल्कुल चकाचक मैंने क्लीन कर दिया था। मेरे को ना अभी फ्रिज की मैट्स वगैरह भी मंगवानी है, तो ऑनलाइन मैं भूल जाती हूँ कुछ चीज़ें। और अच्छे से क्लीन कर दिया था मैंने सारा फ्रिज और चमक गया था बिल्कुल अच्छे से। ये वाले जो मतलब कांच वगैरह वाली चीज़ें होती हैं ना, ये बहुत जल्दी से चमक जाती हैं। ये प्रॉपरली कांच तो नहीं है, बस थोड़ा सा मिक्स जो होता है वही है।
तो उसके बाद फिर यहाँ पे बनाना वाले भैया आ गए थे। इनका भी ना डेली का <laughs> उस उसी टाइम होता है जब मेरा नहाने का टाइम हो रहा होता है ना, इनका आने का टाइम होता है। तो फटाफट लेकर के आ गई थी, नहीं तो अभी नहीं लेती ना तो फिर कल के लिए होता नहीं। और ये देखो सारे फ्रूट्स ही हैं यहाँ पे मोस्टली, वेजिटेबल्स वगैरह तो मैं साथ के साथ ले लेती हूँ, उसमें टमाटोज़ होते हैं और ये मिर्ची वगैरह रखी होती है। इसके अलावा सैलड में या तो खीरा होगा या फिर वो ऑरेंज वाली कैरेट, अदरवाइज़ सारा ना फ्रूट्स ही होता है। मतलब या तो सैलड होगा या फ्रूट होगा। वेजिटेबल्स इतनी ज़्यादा मैं स्टोर रखती नहीं हूँ क्योंकि पूरा दिन सब बाहर सब वेजिटेबल वाले आते रहते हैं, तो वो मैं साथ के साथ लेकर के बना लेती हूँ। और इस इतने सारे फ्रूट्स के बाद ना जगह होती भी नहीं है। एप्पल थे, गुआवा वगैरह था, वो भी मैंने बास्केट में भर करके रख दिया था। कल लिया था मैंने ये सब फ्रूट्स, या इवनिंग में मनीष लेकर के आए थे। तो वो ना एज इट इज़ जब मैं थोड़ी सी बिज़ी होती हूँ तो फिर मैं एज इट इज़ जो पूरी पॉलीज़ होती है ना वो मैं फ्रिज में रख देती हूँ ताकि ख़राब ना हो। वैसे तो पॉली में भी ख़राब हो जाता है, बट ठीक है, थोड़ा सा उस टाइम टाइम नहीं होता तो मैं फटाफट रख देती हूँ। उसके बाद फिर जब मैं थोड़ी सी फ्री होती हूँ ना तब जा कर के मैं इस तरह बास्केट्स में अरेंज करके लगा देती हूँ। तो इधर सारे खीरे रखे हुए थे, इसमें सारे मैंने फ्रूट्स वगैरह भर दिए थे, पॉमग्रेनेट्स थे, मौसमी थी और एप्पल थे और भी बहुत सारी चीज़ें। मतलब मेरे को ना मिक्स फ्रूट बहुत ज़्यादा पसंद है, मौसमी मैं नहीं खाती हूँ, बेटू को पसंद है तो इसलिए ले ही थी मैंने। और सारा धीरे धीरे करके ये जो सारा मैस फैला हुआ था मैंने पूरा वो वाला एरिया तो एटलीस्ट क्लीन कर दिया था कि अभी पूरा नीचे फ्लोर पे ना पानी पानी था, क्योंकि थोड़ा थोड़ा निकलता रहता है ना पानी, क्योंकि पानी से वॉश करा था तो पानी काफ़ी नीचे तक भी गया हुआ था, तो वो धीरे धीरे पानी निकल रहा था। जब थोड़ा सा लगता था मैं वाइपर मार देती थी और साथ के साथ ड्राई होता जा रहा था। और ये सब करते करते ना मेरे को बारह पाँच या बारह दस हो गए थे और अभी तक मैं नहाने नहीं गई थी। और बेटू को लेके, बेटू आज बहुत लेट हो गई थी, पौने एक बजे से भी आई थिंक बारह पचास हो गए थे जब मैं क्लासरूम में बेटू को पहुंची लेने के लिए। वो अकेली बैठी हुई थी, मेरा वेट कर रही थी। और बस उसके बाद मैंने ये सब चीज़ें अरेंज कर दी थी। टाइम का पता ही नहीं चला, मेरे को लगा है अभी पंद्रह बीस मिनट और टाइम कैसे निकल गया पता ही नहीं चला। और ये देखो पूरा अच्छे से फ्रिज मैंने क्लीन कर दिया था। ये देखो दूध बॉईल करा था ना, बॉईल करके दूध ठंडा भी हो गया था, इतना टाइम लग गया था वीडियोज़ में पता नहीं चलता कि फटाफट चीज़ें लगती हैं कि हो जाती हैं, बट बहुत टाइम लगता है। और ये मसाले वगैरह भी मैंने फ्रिज में रख दिए थे। पहले मुझे पता नहीं था कि मसाले फ्रिज में स्टोर करे जाते हैं, बट बाद में मुझे पता चला था कि अगर चीज़ को थोड़ा सा ज़्यादा चलाना हो, उसकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ानी हो तो फ्रिज में रख दो। तो तब से फिर मैं अभी ये जो खुले हुए मसाले होते हैं ना इनको मैं फ्रिज में रख देती हूँ। और उसके बाद बाहर का डोर भी मैंने अच्छे से कॉलिन से क्लीन कर दिया था। और अब भागना था मेरे को यहाँ पे फटाफट नहाने के लिए क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो गई थी। और उसके बाद ना थोड़ा सा यहाँ पे ये अनियंस के जो पील्स थे ना वो थोड़े थोड़े जैसे जैसे ड्राई हो रहे थे ना तो वो उड़ने लग गए थे। तो मैंने कहा पहले इसको भी मैं अच्छे से क्लीन कर देती हूँ ये वाला एरिया भी, तब चली जाऊँगी, क्योंकि अभी मेरे को क्लीनिंग तो करनी थी।
तो मैंने कहा पहले ये चलो कर देती हूँ, बाद में क्लीनिंग तो करनी है, नहीं तो ये और फैल जाएंगे। और उसके बाद जैसे मैं नहाने लगी डोरबेल बजी कि प्लीज़ थोड़ी सा स्पेस दे दो, कपड़े उनको डालने थे नेबर्स को, तो फटाफट यहाँ पे मैंने कपड़ों के लिए स्पेस बनाया और मैं भाग गई नहाने के लिए। और बस आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो इसको like share and subscribe ज़रूर करना।